जय श्री कृष्ण। कर्मकांड, पूजा मंत्र, स्तोत्र, व्रत कथा एवं सनातन धर्म से जुड़ी जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट पाने के लिए घंटी की निशान को भी दबाएं। जय श्री कृष्णा। प्रिय दर्शकों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ पीपल का पूजन करते समय किस मंत्र का उच्चारण करना चाहिए, तुलसी का पूजन करते समय किस मंत्र का उच्चारण करना चाहिए, तुलसी तोड़ते समय किस मंत्र को बोलना चाहिए और बिल्व पत्र तोड़ते समय किस मंत्र को बोलना चाहिए। कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण जरूर लिखें अथवा आपकी कोई शंका हो, कोई प्रश्न मुझसे पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर उसका समाधान करूंगा। सबसे पहले पीपल का जब भी पूजन करें तो ज़रूर बोलना चाहिए। ये मंत्र इस प्रकार है: अश्वत्थाय वन्याय सर्वैश्वर्यदायिने अनशिवरूपाय वृक्षराजाय ते नमः। कैसे बोलेंगे? अश्वत्थाय वरेण्याय सर्वैश्वर्यदायिने अनंतशिवरूपाय वृक्षराजाय ते नमः। इसके बाद तुलसी जी का पूजन करें तो किस मंत्र को, इस मंत्र को बोल करके तुलसी जी का पूजन करना चाहिए, दीपक करना चाहिए। जब भी दीपक करें तुलसी के पास तो ये मंत्र जरूर बोलें। देवी त्वं निर्मिता पूर्वा मर्चितासि मुनीश्वरैः नमो नमस्ते तुलसी पापम हरिप्रिये। इसके बाद तुलसी तोड़े भगवान के लिए तो इस मंत्र को बोल करके तुलसी ना चाहिए। तुलस्य मृत जन्मासी सदा त्वं केशव या चिनोमि केशवस्यार्थे वरदा भव शोभने। कैसे? तुलस्य मृत जन्मासी सदा त्वं केशव प्रिया चिनोमि केशवस्यार्थे वरदा भव शोभने। आप जब भी भगवान को बिल्वपत्र चढ़ाते हैं तो बिल्वपत्र तोड़ते समय इस मंत्र को बोलना चाहिए। अमृतोद्भव श्री वृक्ष महादेव प्रिय सदा गृह्णामि तव पात्राणि शिव पूजार्थ मादरात। कैसे बोलेंगे? अमृतोद्भव श्री वृक्ष महादेव प्रिय सदा गृह्णामि तव पात्राणि शिव पूजार्थ मादरात। इस मंत्र को बोल करके बिल्लो तोड़ना चाहिए। तो ये थी आज की वीडियो, कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।